राज्य के ऊर्जा मंत्री डॉक्टर नितिन राउत ने आज केंद्र सरकार के ऊर्जा विभाग से महाराष्ट्र से संबंधित लंबे समय से चली आ रही समस्याओं, खासकर एमएसईडीसीएल के बिजली क्षेत्र को हल करने में राज्य की मदद करने की अपील की।
केंद्रीय ऊर्जा मंत्री आर के सिंह ने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के साथ ऑनलाइन बैठक बुलाई थी। केंद्रीय ऊर्जा मंत्रालय द्वारा वितरण घाटे को कम करने और उपभोक्ताओं को गुणवत्तापूर्ण सेवाएँ प्रदान करने के प्रयासों में राज्यों की मदद करने के लिए तीन लाख करोड़ रुपए के आवंटन के साथ बिजली व्यवस्था में सुधार और बिजली वितरण कंपनियों के आधुनिकीकरण के लिए योजना शुरू की गई है। इस बैठक में डॉक्टर राउत ने मांग की कि स्मार्ट मीटरिंग के लिए 15 फ़ीसदी सब्सिडी का प्रावधान इंफ्रास्ट्रक्चर के अनुरूप बढ़ाकर 60 फ़ीसदी किया जाए। उन्होंने यह भी मांग की कि केंद्र सरकार द्वारा जारी निर्देशों के अनुसार ग्रामीण और शहरी क्षेत्रों में घाटे को कम करने के लक्ष्य को ध्यान में रखा जाए। इसके अलावा डीटी मीटर और फीडर मीटर लगाने पर कोई सब्सिडी नहीं दी जाती है। उन्होंने यह भी मांग की कि मीटर की कीमत पर 60 फ़ीसदी सब्सिडी दी जाए। डॉक्टर राउत ने बताया कि तत्कालीन भाजपा सरकार की नीतियों के कारण महाराष्ट्र राज्य वितरण कंपनी लिमिटेड पर तिहत्तर हज़ार करोड़ रुपए का बकाया जमा हुआ है। इसका कृषि पर सर्वाधिक पैंतालीस हज़ार करोड़ रुपए बकाया है। कृषि बकाया को कम करने के लिए किसानों को 60 प्रतिशत आकर्षक छूट देकर अपने बकाया भुगतान के लिए प्रोत्साहित करने के लिए एक महत्वाकांक्षी कृषि नीति शुरू की गई है। राउत ने यह समय दिया। घाटे को कम करने और क्षेत्रीय वितरण कंपनियों में दक्षता लाने के लिए महाराष्ट्र राज्य विद्युत वितरण कंपनी लिमिटेड का पुनर्गठन किया जाएगा। कोविड महामारी के दौरान ग्राहकों को कई तरह की रियायतें, फिक्स फ़ीस में टालमटोल, बकाया भुगतान के लिए किश्तों की पेशकश की गई। कोविड महामारी, तूफ़ान और बाढ़ जैसी प्राकृतिक आपदाओं ने सरकारी स्वामित्व वाली वितरण कंपनियों को व्यापक नुकसान पहुँचाया है। हालाँकि डॉक्टर राउत ने कहा है कि युद्ध के मैदान में नुकसान कम करने और बकाया की वसूली के प्रयास किए जा रहे हैं। राज्य के ऊर्जा विभाग द्वारा किए गए प्रयासों की सराहना करते हुए सिंह ने डॉक्टर राउत को मानदंडों के अनुसार नुकसान को कम करने के लिए कहा। उन्होंने आश्वासन दिया कि यदि वितरण घाटे को केंद्र से अपेक्षा के अनुरूप कम किया जाता है तो केंद्र सरकार द्वारा सहायता प्रदान की जाएगी। उन्होंने और नुकसान कम करने और वितरण प्रणाली को आधुनिक बनाने के लिए विकास परियोजना रिपोर्ट तैयार करने को भी कहा। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहर के साथ अभिषेक पानसे की रिपोर्ट।